नए वीडियोज देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें। नमस्त्रमाजियत। बैठो बैठो। मा के उपर निवन लिखकर लाने को कहा था। लिखकर लाए हो। लिखकर लाए। लिखाओ किधर है। क्यों छोटे नवाब तुम्हारा निबंद कहा है। मेरे सवाल का जवाब क्यों नहीं देते तुम। क्यों नहीं लिखा है। समिनदार के बेटा होने का घमंड है। चलो हाथ निकालो। मा के बारे में दो शब लिखकर नहीं ला सकते हो। कम से कम मार खाते समय तो तुम्हारे मुझसे मामा निकलना चाहिए चोट लगने पर कोई भी मा का ही नाम लेता है पशु भी मामा करके चिलाते हैं तुम्हें क्या हो गया रहे बिचारे के माने यह सर छ्या रहेँ दॉ autoccue ऑशा पशु भी मामा झाशी प्रयख प्रच के मामा ज्क शोब्च अजय चुझे। सिरक्षण दंवा जान, संप्केट। Hello, who? May I know who is speaking? Just a minute sir, sir, we have a phone from Delhi Ah Mukesh, how are you? I'm fine, thank you मुनीम जी क्या है बेटा फोन में यहां से दिल्ली बात कर सकते हैं क्या क्या बेटा अमेरिका के राष्टरपती से भी बात कर सकते हैं हमें किसे बात करनी है फोन कैसे जानेगा हमारे फोन लगा थे ही एक्सचेंज में ऑपरेटर फोन उठाएगा हमें किस से बात करनी है जब बताएंगे तो वो connection देगा बहस सुनिए मुझे माँ से बात करनी है उसे बुलाईए न वो तो बगवान के पास है बेटा ज़रा फोन अपने पिता जी को देना नहीं मैंने पिता जी को कितनी बार कहा तो भी वो मा को लेकर नहीं आ रहे है एक मिनिट रुको प्रामिला जी बेचारा वेंकर जी का बेटा फोन करके अपनी मा से बात करने के लिए कह रहा है मा, मैं तेरे लिए हर रोज, हर रोज रौ रहा हूं और तू नहीं आएगी बोलके मा, तू नहीं आएगी कहके श्रेणू, वेणू, बाला जी, टिकू, सुनना जब मुझे रुला रहे हैं, मा मा, अज मास्टर जीने मा के बारे में ना लिखने के लिए मुझे मारा मैंने तुम्हें एक भार भी नहीं देखा न, इसलिए नहीं लिख सका मा, मैं तुम्हें देखना चाता हूँ मा मा, तुम गर आजाओ न तुम नहीं आओगी, तो मैं खाना नहीं खाऊँगा मा, मा पापा, पापा पापा मैंने मा से बात की, मा हमारे घर आ रही है मा जूट नहीं कहेगी, मा सच में आएगी है आएगी बेटा, सच में आएगी वो अगर मा नहीं आएगी, तो मैं खुद मा के पास जाओँगा पेटा, ने बेटा मैं जरूर तुम्हारे लिए मा लेकर आऊंगा बेटा गंगमोसी गंगमोसी तुम जानती हो कल मेरी मा आ रही है सुनो फुल्वा शाम को मेरी सब कपड़े लेकर आना अरे वेनू, श्रीनू, तुमने कहा ताना मा नहीं आएगी देखो कल मा आ रही है क्या मा आ रही है इसका बब दूसरी शादी कर रहा है रहे ओ अच्छा तो वो जो आएगी ना तेरी माने मोसी है नहीं वो मा है नहीं मोसी कहा ना मा है नहीं मोसी कि अ कि अ बुद बुद कि रुख जाओ तुम कौन हो मेरी मा हो या मेरी मौसी हो बोलो मैं तेरी मौसी नहीं बेटा मा हूँ सच में इश्वर की कसम मा इतना बड़ा घर बापरे अरे मेरी प्यारी बेहना इस घर का गहना अरे मेरी बेहना इतना कमजोर क्यों हो गई मेरी बेहना मेरी इस घर का गहना मेरी ननन्द मेरी प्यारी ननन्द मेरी जाओ अरे मेरी प्यारी प्यारी बेहना इतना वी कैसे हो गई है तू हो गया है तुम्हारा सर यह बहुत पतली हो गई है ना मैं कल ही आई थी एक दिन में पतली हो गई क्या अंदर आए देखो ननन जी तुम्हारे भीया की सब जाउन तुम्हारे उपरी है चोबिस घंटों में 48 बार बहना बहना कहके जाब किया करते थे देखो ना रोज तीन तीन प्लेट खाते थे ना कल दो ही प्लेट खाया इन्होंने सच है ना अपनी बहन को छोड़ कर अब मैं नहीं रह सकता इसलिए अपनी सारी खेती बाड़ी गहने वहने जमीन जैदाद सब कुछ छोड़ करके अपनी बहन के पास आ गया हूँ साब जब शादी करने के लिए आपके गाउं आए थे तब हमें आपके घर में आपके अलावा गैने कपड़े वहां जी सब कुछ भी दिखाई नहीं दिया था मुनीम जी साब जीजा जी अगर आप कहें तो मैं अपनी बहन के देखभाल करते हुए यहीं कुछ जैसा रहूंगा आप हमें जो भी खाना देंगे वो हमारे लिए काफी होगा आपका बचा हुआ मटन मुर्गी चिकन खाते हुए बहन जीजा बहन जीजा का जाप करते हुए हम यहीं कोने में दुखके रहेंगे है न जीजाजी देखिए साले साब हमारा और कौन दूसरा रिष्टेदार है यहाँ पर आप इसे अपना ही घर समझ कर रही है आप आप कितने अच्छे जीजाजी है जीजाजी नहादो कर आप थोड़ी देर आराम कर लिजे तब तक मैं अपना काम नि कहना क्यों भाईया दूसरों के ऊपर मुसीबत बनकर गिरते हैं आप और उन्होंने आपका नाम गिरिश रख दिया इसके लिए लिए हाई अब क्या करूँ हाई अब क्या करूँ हाई हो गया हमारा घर पूरा डूब गया अरे यह सारी जादा जीजाजी के नाम है यही बो जीजाजी के नाम तो एक इंच जमीन भी नहीं है यह पूरी जायदाद उस चोटे नवाप के मा की है तेरे पती जस्ट उसके वाच्मैन है इतना ही नहीं तुम्हारी सौतन जाते जाते वसियत में चोटे नवाप की शादी होने के बाद वो या उसकी बीबी दस्तकत करे त कुछ नहीं हो गया हमारा प्लान पूरा हो गया मा देखो ना गनित में मुझे कितने मांक्स आए है मेरा प्यारा बच्चा तू जाक कर नहां ले फिर मैं खाना खेलाती हूं ठीक है मा इंडिया है पाकिस्तान तेरे सरका फूल निकालिस्तान ये छोकरा अनपड़ गवार बनेगा तो हमारी मुठ्छी में रहकर लाइफ लॉंग गेम खोलेगा ऐसा सोचा था मैंने लेकिन अगर ये सो में सो एक सो सोला लाएगा तो हमारे हिस्से में सिर्फ मिट्टी ही आएगी क्या कहना है छोटा नवाब हमारी मुठ्छी में रहना चाहिए वो ही ना इतना ही लेकिन वो इतना असान नहीं है देखो इस पल से मैं उसे कैसे पालूंगी वो तुम देख लेना अब वो जीएगा तो मा के लिए और मरेगा तो भी मा के लिए खाना ठीक से खाओ ये पढ़ाई छोड़ो बेटा ऐसा क्यों मा मैं पढ़ाई नहीं करूँ पढ़कर क्या हासिल करोगे हमारे मुनिम जैसे मा जी बोलके नौकरी करने वाले उतना ही नहीं उधर देखो वो सब कौन है मालूम है इस तरफ खड़े हैं वो एंजिनियर है वो बीच में खड़े हैं तैसिल दार हैं और वो काली कोट वाले लौयर हैं वो सब इतनी पढ़ाई करके तेरे पिता जी के सामने क्यों हाथ जोड़ कर खड़े हैं क्यों हाथ जोड़कर खड़े हैं? हमारे पास पैसा है न? इसलिए बेटा, कितना भी पढ़ने वाला, पैसे वालों के सामने हाथ जोड़कर ही खड़ा रहता हैं. तुम खूब पढ़कर भी उनके जैसा हाथ जोड़कर खड़े रहोगे क्या? या फिर अच्छी खेती बाड़ी करके खूब पैसा कमा के पैर के उपर पैर रखे ठाट से बैठोगे? तुम्हें क्या पसंद है? मुझे मेरा बेटा खूब ऐसा कमा के पैर के उपर पैर रखे बैठे वो ही पसंद है. सूपर बेहना, सूपर बेहना, आखिर उस छोकरे की पढ़ाई बंद करवा ही दी. अब तो बस वो एक कट पुतली है. हम जैसा चाहें अब उसे नचा सकते हैं. दिखो, ऐसे ही अब जीजा जी के हाथों में जो चाबिया हैं, अगर वो भी हमारे हाथों में आ गई, है तो तू हो मिनिस्टर और मैं फाइनेस मिनिस्टर. बाबी सुनो, नारिल तेल की बोतल लाओ. अजी सुनते हो, खाना खाने आईए. आ रहाओ. क्या हुए, डॉक्टर साहब? उन्हें कोई खत्रा तो नहीं है, ना? सारी, मैडम, इनकी रीड की हड़ी तूड़ गई है. अब इनके लिए चलना फिरना मुश्किल है. सुनिए, दवाई ले लिजिए. आरे, नहीं, मैं ये दवाई नहीं लूँगा. ये दवाई नहीं है, टॉनिक है. दूसरी बोतल नहीं मिली, इसलिए नौकर इसमें ले आया. कौन है वो नालायक? उस नालायक के बारे में बाद में देखेंगे. पहले अपने बच्चे के बारे में सोचो. क्यों आप उसने क्या किया है? दस दिन से स्कूल नहीं गया है. क्यूं बेटा पूछा, तो कहता है तुम्हें क्या है? और गंदे बच्चों के साथ बीड़ी पी रहा है. ये बात मुझे बताने के बज़ाए तुमने उसे मारा क्यों नहीं? मारूंगी तो गाउंवाले मुझे ताना नहीं देंगे. कहेंगे मौसी बहुत सता रही है. छोटे नवाब! छोटे नवाब! आप रुकिये. मैं उसे भेजती हूँ. कहां जा रहा है? पापा बुला रहे हैं. नहीं बेटा, तुम पापा के पास मत जाओ. क्यों मा? वो पी रहे हैं. इसलिए मत जाओ. पापा, पी रहे हैं? हाँ बेटा. दोनों वक्त पी रहे हैं. मार पियो कहा और बोतल छीनी. तो मुझे लात मार दी. जोर से मारी. उन्होंने तुम्हें मारा? क्यों रहे? गंदी आदत सीख रहा है तो. क्यों? तुम नहीं सीख रहे? मेरी बात का उल्टा जवाब देता है, बत्तमीज. सुधरना नहीं चाहता है तु. तुम्हें सुधरना नहीं है, क्या? ये क्या किया रहे तुने, हाँ? तमीज कहीं का? चुदिया डुखे रहे तुने के मता, निकल आई यासे. जीजा जी तो देखकर लगता है, है पूरे पागल हो गए है. है son मैं तेरी जुबन किज लूँगा. ये पागल जैसे बात है, sister, दूर रहा हैं से, दूर रहा हैं, दूर रहा हो. नाग देवता पिता की मार को ना सह पाकर मेरे बेटे ने तीन दिन से आखे नहीं खोली है इसे बचा लो मेरे बेटे की जान बख्ष तो चाहिए तो मेरी कोक में पलने वाले बच्चे का बलिदान लेलो इसे कुछ हो गया तो मैं जीवित नहीं रहूंगी मेरे बेटे को बच्चा लो बेटा नाग देवता शक्तिशाली मा है मेरी प्राठना सुनेगी मेरे पेट में पलने वाले बच्चे की जान लेकर तुझे जीवित रखेगी एक बार इस देवी को प्रणाम करो बेटा कि अधिक आने से पहले जल्दी से खा लीजिए जिन्दा रहने के लिए अगर मुझे अपने ही घर में चोरों की तरह खाना पड़ी तो मर जाना उससे बहतर है मुझे जहर लाकर दें बाबुजी हाँ बैटी मने दो मुझे पागल की मुहर लगा कर मुझे इस कमरे में डाल दिया है उन राक्षो सोने इस बात का मुझे अतना दुख नहीं है लेकिन की बात मानकर मेरे कलेजे का तुक्रा भी मुझे भागल समझता है वही मेरे दिल को चला रहा है दुखी मत हुए बाबुजी किसी न किसी दिन छोटे न बाब सच्चा ही जान लेंगे आपके अच्छी दिन आएंगे खाईए न इस घर में हाथों से काम करना है मुझ भूख लग रही है क्या जी जाजी ठेहरिये थाता हूं क्यों जी तुम इंसान हो या जानवर भाई साब भूके हैं और तुम अकेले जानवर से सखा रहे हो मुझे भी खिलाओ ये लो अख ऑ, अरे किस अंड़ का पैदा हूँ अब प्रणा हुआ? मा, मैं शाम को निकलूँगा फीज भरने का बोला था ना, कितना चाहिए? दो हजार रुपए हाँ, ठीक के ले लो और सुनो, अच्छे से पढ़ाई करना, कोई गलत काम मत करना नहीं तो खेतों में गोबर पीसना पड़ेगा वो भी छोटे नवाब की तरह पैसा पैसा केक के मेरी जान खाएगा तो कहां से आएगा पैसा अपने भाई को देखो, कैसे दिन रात मेहनत करके पैसा कमा रहा है महराजा की तरह शान से जी रहा है तुम भी ये सब बंद करके भाई की मदद करो मेरे बस की बात नहीं है मैं पढ़कर डॉक्टर बनूँगा नहीं पढ़ा सकती हो तो बोलो मैं कुछ और कर लूँगा क्या बख्वास लगा रखिये, क्या बात है सिस्टर मत पढ़ो बोलती है बरदर पढ़ूंगा बोलता है हर महीने हजारों रुपए हम कहां से लाएंगे मा, चोटा भाई डॉक्टर बनेगा तो हमारी कितनी इज़द बढ़ेगी लोग जब तुम्हें डॉक्टर की मा कहेंगे और मुझे डॉक्टर का भाई कहेंगी तो हमें कितना अच्छा लगेगा तू पढ़ाई कर रहे है ऐसा नहीं बेटा, पैसे पैसे के बारे में भूल जाओ, तुम्हें कितने पैसे चाहिए? थ्री थाओजन फिर वई, मैंने मना किया था न, इंग्लिश में बात करेगा तो मेरी समझ में नहीं आएगा मामा, कितना मांग रहा है? थ्री, मतलब चार, चार हजार बस इतने से, मा, दे दोने से देने के लिए मा के पास है ही क्या, चाभी के बंच के सिवाए जो भी है, वो भी बैंक में ही है डालना निकालना तो बस तुम्हारे हक में है बेटा येलो चेक बुक, साइन करो और जितना चाहे उतना निकाल लू कितनी बार काया मुझसे लिखा पढ़ी की बाते मत क्या करो मामा, बोलो बेटा चार हजार लिखने के लिए चार के पीछे कितने शूनिय लगाने होंगे? हजार को एक शूनिय चार हजार बोले तो चार शूनिय बेटा मुझे भी यही लग रहा ये ले, अच्छी तरह से पढ़ाई करना थैंके बहिया भांजे, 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 भांजे मैं भी तुमको थैंक्स बोलना चाहता हूँ किस लिए? मैं भी एक चेक लेना चाहा रहा हूँ बेटा तुम्ही क्या बीमारी है? बीमारी मुझे नहीं, तेरी मामी को है डाक्टर को दिखाना है, एक हजार, साइन कर दो ठीक है ये लो ठैंक्स भांजे, भांजे, भांजे ये तो सिर्फ 10 रुपे है, मैंने तो हजार बोला था हजार चार हजार के पीछे चार शुन्य, एक हजार के पीछे एक शुन्य, तुम्ही ने बताया था न मुझे दोका देना चाहते हो, मैं अतना बोला भी नहीं हूँ पढ़ाई नहीं की तो क्या हुआ वाहरे मेरे भांजे, मेरे दाउ से मुझे ही मारा, बैटर क्या मा, किसका इंतजार कर रही हो, छोटा नवाब आने वाला था, अभी तक नहीं आया पैसा दे दिया ना, अब उससे क्या काम है, तेरे लिए कुछ लाने गया है अब अपना मुँ मत मोड़िये मा जी, एक बार मेरी वहन के चेहरे की और देखिये आपके यहां गिर्वी रखे गैने नहीं छुड़ा पाया, तो इसके सस्राल वालोने से बाहर निकाल दिया है तो इसमें मैं क्या करूँ, पैसे देखे गैने ले जाओ बैज के साथ तो पूरा पैसा चुका दिया था माजी पैसे दिये होते तो पूरे गैने दिये होते माजी, आपके हाथ जोड़ता हूँ, जूट मत कहिए आप मेरी बहन की जिंदगी है वो गहने, आपकी बेटी समान है ये गहने देखकर मेरी बहन की जिंदगी बचा लिजे माजी आपके पास जितना है उसके सामने वो गहने कितने के हैं वो गहने नहीं लाया तो उसका पती उसे छोड़ देगा बोल रहा है वो छोड़ देगा तो तुम रख लो क्या बोला तुमने मेरी बाखे उपर हाथ उठाता है सकते अन्हेंन करे वाथ तुमने वाथ हुट कर दो भाल! कर दो प्राब दो! कर दो ए नहा है। नहा है! नहा है! नहा है! नहीं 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 जोड़ दो उसे तेरे उपर हाथ अपने वाले को मैं जिन्दा नहीं छोड़ूगा मैं कह रही हूँ छोड़ दो उसे हैंब को अधियर चलो चलो उठो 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 क्यों तुससे मार खाता रहा हा उसकी माने तेरे साथ जो दोखा सबिऑ सब लोग पूरी मेनत से काम करो दो पर से पश्री माले को काम करना किसलिए और किसलिए पुझे ने चाहिए तु नहीं मालेगी तो मैं जहर पिकर मर जाओंगा तु जानती है ना मैं तुझे कभसे लग करता हूं यूरे बहुत लल चाहरा है ठीक है जल दिया है लड़कियों तुम लोग मेहनातर लगन से काम करना मैं पंप शेड में जाकर कुष्मत बताना है ठीक है चल पचास कमा जरा उसको नीचे उतारो है एक दो ती चाह पाट छे अरे ऐसे क्यूं मार रहे हो तुम इने पचास बार ने के लिए घूसे नहीं यह बात तुझे कॉड़ी भी नहीं मिलने वाली है अगर तुझे इतनी जरूरत है ना तो छोटे कौन है यह अपने दंतेश्वर महराज दंतेश्वर तु है क्या यह क्या तेरे माबाप गए बबरबाप माबाप वो तो बिल्कुल ठीक है जी फिर तुटकला क्या होगा वो क्या है की बता हूं क्या तू रुख जा मैं बताता हूं ना आज जब वहां उस रेले स्टेशन पर माजी का गला दबाकर उनकी जान लेने की कोशिश करते वस गुंडे को देखा तो इसने दुखियों कर मनत मांगी कि माजी को कोई खत्रा ना हो और यह सीधा तिरु पती चला गया और वहां अपने बाल का चड़ावा चला कर टकला हो गया सचमे मेरी मा के लिए तूने स अबे तेरी तो दिमाग को गिर्वी रख दिया है क्या आज से साठ कर दो